नमस्कार साथियों, सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ जायसवाल सर। जन्माष्टमी पर की आप सभी साथियों का, आप सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाओं का, शिक्षक बंधुओं का हार्दिक स्वागत अभिनंदन करते हैं। हैप्पी जन्माष्टमी सभी मित्रों का, सभी शिक्षक बंधुओं का जायसवाल सर के माध्यम से स्वीकार करें। दोस्तों, MATHS की क्लास नंबर फोर्थ है, कंटिन्यू हम क्लास करेंगे क्योंकि सबसे मुद्दा जो इम्पोर्टेंट है हमारा है, जो सपना है, ड्रीम्स है, वो है सिलेक्शन का, वो है दोस्तों शिक्षक बनने का। आप सभी का सपना साकार होगा। बात करेंगे MATHS क्लास ncert के पैटर्न पर। हर एक क्वेश्चन दोस्तों आपके सिलेबस, आपके एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग है, क्योंकि सिलेक्शन यहाँ पर 101% श्योर एंड प्योर है, क्योंकि तैयारी आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, क्लास नंबर फोर में हम भी पंद्रह महत्वपूर्ण कंसेप्ट की क्लास या पंद्रह महत्वपूर्ण कंसेप्ट के क्वेश्चन करने वाले हैं। सभी लोग रफ पेन कागज़ जरूर ले लें ताकि अच्छे तरीके से आप लोग समझ में आ सके। तो साथियों, पहला प्रश्न है, उन्नीस हज़ार उन्नीस सैकड़े उन्नीस इकाइयाँ बराबर होगी। उन्नीस हज़ार मतलब सर्वप्रथम हमारा, ठीक है, गुणा भाग इकाई दहाई गलती न हो, सर्वप्रथम करते क्या है, उन्नीस गुणे एक हज़ार गुणा करके लिख देते हैं। इसके बाद का उन्नीस सैकड़ा, तो उन्नीस गुणे सैकड़ा यानी सौ का गुणा करके लिख देते हैं। फिर उन्नीस इकाई मतलब उन्नीस ही रहेगा। इस तरह से लिख लेंगे, आसानी हो जाता है समझने में, ठीक है। इस प्रकार लिखने के बाद अब आपको क्या करेंगे, उन्नीस हज़ार में पता है हज़ार में तीन जीरो होते हैं, ऐसा लिख सकते हैं। उन्नीस सैकड़ा दो शून्य होते हैं और उन्नीस आ जाएगा। इन टोटल क्या कर लेना है, बराबर होगा, अर्थात इनका योग कर लेंगे तो हमारे ऑप्शन पर निकल आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इनका योग कीजिए आ जाएगा नौ, फिर इनका योग कीजिए आ जाएगा एक, इनका योग कीजिए नौ आएगा, फिर नौ एक दस, एक एक दो, तो ट्वेंटी नाइन वन नाइन किस पर दिया गया है आप देखेंगे, पहला ऑप्शन दिया गया बीस हज़ार नौ सौ उन्नीस हमारा आंसर आ जाएगा। कोई भी डाउट हो नीचे कमेंट करें, फीडबैक करें। पिछले क्लास में कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से क्वेश्चन नंबर नाइन के बाद जो है आपके आइडियो आए थे, लेकिन वीडियो नहीं प्ले हो रहा था, ठीक है। ये कुछ प्रॉब्लम है, फेस करना पड़ता है। चलिए इसका हम डिफिनेशन सोल्यूशन देख लिए, नोट कर लीजिए सभी लोग। इसका सोल्यूशन आप लोगों की स्क्रीन पर है, बहुत ही आसान प्रश्न था, I hope आप लोग समझ गए होंगे। अब बात करते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। संख्या पाँच करोड़ नौ लाख चार हज़ार नौ सौ अट्ठासी को अंकों में लिखने पर प्राप्त होगा। सभी ध्यान दीजिए, पाँच करोड़। अब करोड़ में कितने जीरो होते हैं, सभी को यही तो ध्यान देना है। देखिए एक चीज़ हमेशा याद रखिए, पाँच शून्य हमें लाख बताती है कि यह एक लाख है, और सात शून्य हमें बताती है यह एक करोड़ है। सात शून्य में करोड़, पाँच शून्य में एक लाख हो जाता है।
तो पाँच करोड़ नौ लाख, तो यहाँ पर पाँच लिखने के बाद इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, यहाँ पे लिखनी है। कितनी शून्य हो गए? इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़। कितनी शून्य है गिन के बताइए, दो, चार, छः, सात शून्य की नहीं है शून्य, ठीक है। तो कितना हो गया, ये हमारा पाँच करोड़ लिख लिया गया। अब कह रहा दोस्तों प्लस नौ लाख लीजिए, ठीक है, नौ लाख में पाँच जीरो होते हैं, तो पहले यहाँ से पाँच जीरो लिख लीजिए, तीन चार पाँच, इसके बाद नौ लिख लीजिए, ये आपका हो गया नौ लाख। इसके बाद कह रहा है चार हज़ार, तो बहुत ही सिंपल है, तीन जीरो के बाद चार लिख देंगे, नौ सौ, दो जीरो के बाद नौ लिख देंगे। अब इनको अंक को जोड़ लेना है, तो यहाँ पर देखेंगे सर्वप्रथम जोड़ते जाइए, शून्य आएगा, फिर यहाँ पर भी शून्य आ जाएगा, यहाँ पर देखेंगे नौ आ जाएगा, यहाँ पर देखेंगे चार आ जाएगा, यहाँ पर देखेंगे शून्य होगा, यहाँ पर देखेंगे नौ होगा, शून्य होगा, पाँच होगा। तो कितना आ गया, पचास नब्बे उनचास डबल जीरो। किस पर दिया गया, पचास नब्बे उनचास डबल जीरो दिया गया है। ध्यानपूर्वक समझिए। अब देखिए, अब हमने गलती क्या की है, एक चीज़ हमें अट्ठासी ये मिसप्रिंट कर दिया, नौ सौ अट्ठासी है, इंड में क्या था, नौ सौ अट्ठासी था, हमने अट्ठासी यहाँ पे लिखा नहीं है, यही एग्जाम पर गलती हो जाती है, तो यही हमें सुधारना है। जब जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तो नौ सौ अट्ठासी लिखा तो नीचे नौ सौ अट्ठासी लिखेंगे, ये आ जाएगा हमारा आंसर करेक्ट। तो पचास नब्बे उनचास अट्ठासी, तो पचास नब्बे उनचास अट्ठासी किस पर दिया गया, ऑप्शन नंबर डी। ध्यानपूर्वक देखिएगा, अच्छे से ध्यानपूर्वक देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। ऑप्शन नंबर डी देखिए, हमारा आंसर सही हो जाएगा। ठीक है साथियों, यहाँ पे नौ सौ अट्ठासी था और आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। कोई भी डाउट हो कमेंट करें, ये पूरा आप लोग डिफिनेशन लेकर आते हैं, आप लोग रफ में नोट भी कर सकते हैं, इस प्रकार से एग्जाम्पल लिखना है। चलिए बात करेंगे साथियों तीसरे प्रश्न की। I hope सभी प्यारे मित्र ने क्लास को लाइक कर दिया होगा, बहुत बहुत धन्यवाद सभी साथियों का। और जन्माष्टमी के पर्व पर कौन कौन से यहाँ पे फास्ट या व्रत रखे हैं नीचे कमेंट करके जरूर बताइए, कौन हमारे साथ शामिल हो रहे हैं नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। सभी मित्रों को जय श्री कृष्ण, राधे राधे। दोस्तों दस हज़ार दस इकाई दस दहाई बराबर होगा। देखिए दस हज़ार कह रहा तो दस लिखिए, हज़ार में तीन जीरो होते तीन जीरो कर दीजिए। दस इकाई, तो पहले हम इकाई में सभी लोग जानते हैं दस इकाई मतलब सेम ही होगा, हम दस लिख देंगे। दस दहाई मतलब क्या कह रहा है, दहाई मतलब दस का गुणा, तो दस में दस का गुणा होगा कितना हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा, इतना होगा, ये किसके बराबर होगा, ध्यानपूर्वक देखिए। यहाँ पे कितना लिखा हो, शून्य, फिर एक, फिर एक, फिर यहाँ पे शून्य एक, यानी टेन इलेवन ज़ीरो, तो टेन इलेवन ज़ीरो आपका दोस्तों देखेंगे पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। पूरा डिफिनेशन सोल्यूशन आपके स्क्रीन पर है, नोट कर सकते हैं। दस हज़ार दस इकाई दस दहाई, तो देखिए यही आपका गलती हो जाती है। देखिए हज़ार का स्थानीय मान, दहाई का स्थानीय मान और इकाई का स्थानीय मान, सारी चीज़ें आपके स्क्रीन पर है। तो कोई भी डाउट नहीं रखना है मन में, कमेंट कीजिए, फीडबैक कीजिए और टेलीग्राम पर ज्वाइन कीजिए, फ्री में नोट्स पीडीएफ फाइल प्राप्त कीजिए, क्योंकि राष्ट्र हित में शिक्षक का परिवार है दोस्तों, ये शिक्षकों का परिवार है। बात करेंगे MATHS क्लास फोर में, फोर, फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, गुणनफल तीन हज़ार एक गुणे एक सौ एक में क्या घटाया जाए जिससे आपका तीन लाख तीन सौ ग्यारह प्राप्त हो जाए। तीन हज़ार एक गुणे एक सौ एक में क्या घटाया जाए, तो साथियों मान लेना है तीन हज़ार गुणे एक सौ एक में एक्स घटाया जाए, हमारा मान तीन लाख एक तीन सौ ग्यारह प्राप्त हो जाएगा। तो सर्वप्रथम करना क्या है, तीन हज़ार एक और एक सौ एक का गुणा कर लीजिए, ठीक है। जब आप गुणा कर लेंगे तो आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, ठीक है, कितना आ गया, ध्यान से समझिएगा। जब आप तीन हज़ार एक और एक सौ एक का गुणा कर लेंगे तो आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, तीन लाख इकतीस सौ एक आ जाएगा और माइनस एक्स बराबर आपका ये दिया गया है तीन लाख तीन सौ ग्यारह। अब इसमें क्या करेंगे, एक्स बराबर करें हैं तो इसमें हमने क्या करेंगे, माइनस कर लेंगे, ये आपकी वैल्यू आ जाएगी। तो हमारा राइट आंसर सत्ताईस सौ नब्बे आ जाएगा, दो हज़ार सात सौ नब्बे किस ऑप्शन पर दिया गया है, पहला ऑप्शन साथियों सही हो जाएगा। आराम से वीडियो पहुंच कर आप लोग समझ सकते हैं आसानी से, समझने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। पांचवा प्रश्न स्क्रीन पर है, यदि छः सौ तीन गुणे अट्ठाईस बराबर तिरसठ गुणे चार गुणे रिक्त स्थान पर क्या संख्या आ जाए कि दोनों संख्याएं बराबर हो जाएं। बराबर का चिन्ह दिया गया है, मतलब यही है, यानी पहले हम छः सौ तीन गुणे अट्ठाईस करें तब हमें मान प्राप्त होगा, और तिरसठ गुणे चार करें फिर इसमें कितने का गुणा करें कि इसके मान के बराबर हो जाए, ये हमें इंपॉर्टेंट हो जाता है। या कि फिर आपका गुणनखंड कर लीजिए, दोनों तरफ के गुणनखंड। तो सर्वप्रथम आसान तरीका यही है कि आपको छः सौ तीन गुणे अट्ठाईस बराबर तिरसठ गुणे चार मान लेना है, x का गुणा करें, रिक्त स्थान पर x माना हमने, तो छः सौ तीन गुणे अट्ठाईस ऐसे करना है, छः सौ तीन गुणे अट्ठाईस भागे तिरसठ गुणे चार, और ऊपर भी आपका x की वैल्यू ऊपर ही रहेगी, ये भी आपको ध्यान देना है। अगर हम x बराबर करते हैं तो ये हमारी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है, क्योंकि हमें x का मान निकालना है, रिक्त स्थान पर हमने x माना था तो x बराबर छः सौ तीन गुणे अट्ठाईस बटे तिरसठ गुणे चार आ जाएगा। तो हमारा x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सिक्सटी सेवन। अगर आप यहाँ पे x की वैल्यू यहाँ पे सिक्सटी सेवन रख लेंगे तो दोनों वैल्यू क्या है, बराबर हो जाएगी।
चलिए साथियों बात करेंगे छठवें प्रश्न की तरफ चलते हैं। गुणनफल 102 गुणे 201 में क्या घटाया जाए कि इतना प्राप्त हो जाए। सेम इस क्वेश्चन है, सेम पूरा उसी तरह है। देखिए 102 गुणों गुणे 201 में माना x घटाया जाए कि हमारा एक लाख नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे मान प्राप्त हो जाए। क्या घटाया जाए? X घटाया जाए। ठीक है, तो इस दोनों का गुणा कर लीजिए और x घटाने पर जब ये इधर जाएगा, या हम कह सकते हैं x को इधर जाएंगे प्लस में आ जाएंगे और आपका ये माइनस में आ जाएगा एक लाख नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। ठीक है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, पूरा डिफिनेशन आपके स्क्रीन पर है। एक सौ दो गुणे दो सौ एक में क्या करेंगे, कितना आ गया, बीस हज़ार पाँच सौ दो आया। इस पे कहा बीस हज़ार पाँच सौ दो में हम उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे को माइनस कर देंगे, एक लाख नहीं था, उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे ही था, क्योंकि पाँच जीरो में एक लाख होता है, यहाँ पर चार ही अंक हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, पाँच सौ तीन हो जाएगा। कोई भी डाउट हो कमेंट करें, बहुत सारे हो सकता आपने कमेंट जरूर कर दिया होगा नेगेटिव वर्ड कि मैंने यहाँ पे कितना बोल दिया, एक लाख बोल दिया, आपने कमेंट जरूर किया होगा, क्योंकि निगेटिविटी को हम अच्छे तरीके से पकड़ते हैं, पॉजिटिव को नहीं पकड़ते हैं। अगर कोई अच्छी चीज़ होती वहाँ पे कमेंट नहीं करते हैं, लेकिन अगर निगेटिविटी आ गई वहाँ पे कमेंट जरूर करते हैं। टोकना इंपॉर्टेंट है। चलिए बहुत अच्छी बात है, इसी से तो हम सीखते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, गुणनफल 140 गुणे 101 में क्या जोड़ा जाए जिससे कि 14,414 प्राप्त हो जाए। क्या जोड़ा जाए, ये आपको देखिए खुद सॉल्व कीजिए। देखिए वीडियो पॉज करिए, खुद रफ में सॉल्व कीजिए, तभी आप बेहतर सीख पाएंगे। तो माना x जोड़ा जाए तो 140 गुणे 101 बराबर 14,140, तो 14,140 में माना x जोड़ा जाए तो 14,414 हो जाएगा। तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारा, 14,414 में 14,140 माइनस करेंगे तो हमारा वैल्यू दो सेवन फोर अर्थात दो सौ चौहत्तर आ जाएगी। कोई भी डाउट हो कमेंट करें, फीडबैक करें। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। सभी साथियों का welcome, अभिनंदन, स्वागत है। आठवें प्रश्न की बात करेंगे। सैंतीस सौ उनसठ गुणे पंचानवे सौ तिहत्तर के गुणनफल में दहाई अंक और इकाई अंक का योगफल क्या होगा। बहुत ही आसान प्रश्न है। अब ये कहना कि आपसे गुणा भाग घटाना जोड़ घटाना इतना तो बनना चाहिए, तभी आप प्राइमरी में टीचर बन पाएंगे। तो सैंतीस सौ उनसठ और पंचानवे तिहत्तर का गुणा कीजिए। जब आप गुणा करेंगे तो ये अंक प्राप्त होगा। कितना अंक होगा, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात जीरो, यानी आपके करोड़ में संख्या आ गई तीन करोड़ उनसठ लाख चौरासी हजार नौ सौ सात।
अब इसमें प्रश्न क्या कह रहा है, दहाई अंक और इकाई अंक का योगफल। तो दहाई हमारा क्या है, शून्य है और इकाई हमारा सात है। इनका योग करेंगे कितना जाएगा, सात ही आएगा भैया। जीरो में चाहे गुण घटाया जाए चाहे जोड़ा जाए वही संख्या आएगी, लेकिन गुणा करेंगे तो वह जीरो ही आएगी, क्योंकि जीरो से जो लड़ता है वह भी जीरो बन जाता है। ये आपके ध्यान दीजिए, इसलिए जीरो से लड़ना नहीं है, लड़ोगे तो बिल्कुल जीरो ही हो पा हो जाओगे। तो दहाई अंक और इकाई अंक का योगफल हमारा क्या आ जाएगा, सेवन आ जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है 231 और पाँच सौ छियानवे को किस एक संख्या से गुणा करें कि दोनों गुणनफल बराबर हो जाए। अब देखिए यह बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न बन जाता है। 231 और पाँच सौ छियानवे किस एक संख्या से गुणा करें कि दोनों का गुणनफल बराबर हो जाए। देखिए ध्यानपूर्वक, 231 और 231 और पाँच सौ छियानवे में मान लिया कि x से गुणा किया जाए कि दोनों गुणनफल बराबर हो जाए। अब देखिए ध्यानपूर्वक बराबर कैसे होगा, बहुत ही इंटरेस्टेड क्वेश्चन है यह, अब बहुत ही सिंपल साधारण सा प्रश्न है। ये अभी हमने जीरो की बात की, जीरो से मत टकराना, जीरो से जो लड़ेगा वह जीरो हो जाएगा। इसी प्रकार यही चीज हमें इस क्वेश्चन पर फॉलो करना है कि मान लीजिए अलग अलग मान वाली संख्याओं को जीरो से गुणा पर दोनों संख्याएं शून्य हो जाती हैं। दो सौ इकतीस गुणे जीरो, पाँच सौ छियानवे गुणे जीरो, जीरो जीरो हो जाएंगी। अतः शून्य से गुणा करने पर दो सौ इकतीस और नौ सौ छप्पन के गुणनफल बराबर हो जाएंगे। कोई भी डाउट हो कमेंट करें, फीडबैक करें, बेफिक्र करें। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर कि 104 गुणे 50 के बराबर होगा। अब ध्यान दीजिए 104 गुणे 50 बराबर के ये संख्या कौन सी आएगी, यानी गुणा भाग केवल है, केवल गुणा और प्लस का गेम है इस पर। तो देखिए सर्वप्रथम हमें यह आना चाहिए 104 गुणे 50 कर लेना है, इसकी वैल्यू हमें प्राप्त कर लेना है, बावन सौ आएगी। अब इनका सभी का योग करते जाइए, कितना कितना आता है। सौ गुणे पाँच करेंगे पाँच सौ आ जाएगा, चार गुणे पाँच करेंगे चार पंचे बीस, तो पाँच सौ बीस ये तो नहीं आ रहा है क्योंकि बावन सौ दिया गया है। इस प्रकार पाँच सौ ये आ जाएगा और गुणे पचास गुणे चार दो सौ आ गया, तो ये तो सात सौ आ जाएगा, ये भी नहीं आ रहा है क्योंकि बावन यहाँ पे बावन सौ पाँच हज़ार दिया गया है। ठीक है, अब देखिए दूसरे पर क्या दिया गया है, सौ गुणे पचास दे दिया गया, ओहो क्या बात, यानी पाँच हज़ार यहाँ पर वैल्यू आ गई। धन चालीस गुणे पचास, चार पंचे बीस, दो हज़ार, सात हज़ार, बहुत ज़्यादा हो जा रहा है। अब देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन पर सौ गुणे पाँच, यहाँ पे पाँच हज़ार हो जाएगा और पचास गुणे चार, पाँच हज़ार प्लस दो सौ, हमारा कितनी है कि बावन सौ आ गई, बावन सौ भी है तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। यानी कि एक सौ चार गुणे पचास के बराबर हमारा संख्या डी ऑप्शन होगा। दोनों का इसका गुणा करेंगे बावन सौ आएगा और ऑप्शन नंबर डी का सॉल्व करेंगे तो बावन सौ आ जाएगा। ये पूरा डिफिनेशन आप लोगों के स्क्रीन पर है। बात करेंगे साथ ही अगले प्रश्न की, तीन बटे दो में कितने आधे हैं? तीन बटे दो में कितने आधे हैं?
अब कमेंट करके बताना है। देखिए कितने आधे का मतलब क्या है, तीन बटे दो भागे एक बटे दो कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। और सभी को पता भाग की जगह गुणा में परिवर्तन करना हो तो तीन बटे दो गुणे दो बटे एक हो जाएगा, तो दो से दो कट जाएगा, हमारी वैल्यू तीन बचेगी। ठीक है, तो हमारा यहाँ पे तीन वाला सही हो जाएगा। कैसे करेंगे, तीन बटे दो में कितने आधे हैं, तो तीन बटे दो भागे एक बटे दो, और भाग की जगह गुणा का रूप लाना है तो तीन बटे दो गुणे ये वाली संख्या को पलट देते हैं, दो बटे एक कर देते हैं। क्या कर देते हैं, सभी को पता है, तीन बटे दो गुणे दो बटे एक करेंगे, दो से दो कट जाएगा, वैल्यू तीन बटे एक अर्थात हमारी तीन मान आएगा, तो हमारा तीन ऑप्शन वाला सही हो जाएगा। इसी प्रकार अगला प्रश्न छः बटे पाँच में कितने एक बटे दस हैं, ध्यानपूर्वक छः बटे पाँच भागे एक बटे दस, इस भाग को हम गुणे के रूप में परिवर्तित करना तो क्या करेंगे, छः बटे पाँच गुणे दस बटे एक कर लेंगे। पाँच एक कम पाँच, पाँच दूना दस, दो छक्का क्या आ जाएगा, बारह आ जाएगा, हमारा बारह वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। I think आप लोग अच्छे तरीके से समझ पा रहे होंगे। छब्बीस और छब्बीस शतांक को लिखा जाता है, देखिए ध्यानपूर्वक देखिए, छब्बीस और छब्बीस शतांक दिया गया है, यानी कि छब्बीस बटे हंड्रेड की बात करें। सोल्यूशन सीधा डायरेक्टली आप लोगों की स्क्रीन पर है, ठीक है, ये सोल्यूशन है, नोट कर लीजिएगा। छब्बीस प्लस छब्बीस गुणे सौ, छब्बीस गुणे सौ का मतलब होता है जीरो पॉइंट टू सिक्स, छब्बीस प्लस जो आपकी स्क्रीन पर छब्बीस शतांक, देखिए छब्बीस शतांक का मतलब होता है छब्बीस में सौ का भाग, इसकी वैल्यू निकालेंगे जीरो पॉइंट टू सिक्स आएगी। तो यही हमने यहाँ पर भी किया, छब्बीस धन छब्बीस हंड्रेड बराबर छब्बीस गुणे जीरो पॉइंट टू सिक्स कर लिया, इनका योग कर दिया, छब्बीस छब्बीस हमारा आंसर आ गया, यानी छब्बीस पॉइंट टू सिक्स आ गया या दो छः आ गया, क्योंकि दशमलव के बाद एक साथ संख्या नहीं बोल सकते। मैं इसकी रूल की बात करें, वैसे नॉर्मली बोल जाएंगे, लेकिन हम यही बोलेंगे छब्बीस दशमलव दो छः, ये आपको ध्यान देना है। बाकी की लिखेंगे वही। अगला प्रश्न है दस बटे तीन में कितने एक बटे छः, सभी लोग सॉल्व करें, इसी प्रकार का सेम क्वेश्चन है, सेम सॉल्व करें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। ठीक है, अपने कॉन्फिडेंस को और लेवल करें और बढ़ाएं और अपने आप खुद क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करें। वीडियो पॉज करें, क्वेश्चन को सॉल्व करें। चलिए सोल्यूशन निकाल लेते हैं। देखिए दस बटे तीन दिया गया है, भागे एक बटे छः, कितने एक बटे छः मतलब भागे एक बटे छः, और भागे का जब गुणा के रूप में परिवर्तित किया जाता है तो दस बटे तीन गुणे इसकी जो अगली संख्या उसको पलट देते हैं, उल्टा खड़ा कर देते हैं, छः बटे एक कर देंगे, तो तीन एक कम तीन, तीन दूनी छः, और दो का गुणा दस से करेंगे बीस आ जाएगा। सी ऑप्शन साथियों सही हो जाएगा। I hope आप लोग अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। आप लोग सपोर्ट करें, मैं आपके सदैव हमेशा आपके साथ हूँ। आप लोग इसी तरह प्यार स्नेह सपोर्ट करते रहें। बात करेंगे पंद्रहवें प्रश्न की, बहुत ही इंटरेस्टेड प्रश्न है। देखिए एग्जाम्पल भी दे रहा हूँ, फिर आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ। देखिए क्वेश्चन क्या है, हम किसी संख्या को संपूर्ण संख्या कहते हैं। संपूर्ण संख्या किसे कहते हैं? यदि यह संख्या इसके सभी धनात्मक गुणनखंडों के उस संख्या को छोड़कर योग के बराबर हो, उदाहरणतः 28, यानी 28 को छोड़ करके संपूर्ण संख्या, देखिए 28 का गुणनफल एक होगा, दो होगा, चार होगा, सात होगा, चौदह होगा, ये सारे 28 से कट जाएंगे और उनका योगफल देखिए कितना आ रहा है, सात इक्कीस, इक्कीस चार कितना होता है, छब इक्कीस चार पच्चीस, दो सत्ताईस एक अट्ठाईस आ रहा कि नहीं आ रहा, वह हमारी संपूर्ण संख्या कहलाती। इसी प्रकार यह बताइए ऑप्शन में कौन सी संपूर्ण संख्या होगी। देखिए डायरेक्टली प्रश्न तो हमारा यह है कि इनमें से कौन संपूर्ण संख्या होगी, लेकिन हमने आपको समझा भी दिया कि संपूर्ण संख्या किसे कहते हैं, कैसे निकालते हैं। ये चीज़ हमने बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत कम आपको मिलने वाला है। तो ये चीज़ें बहुत ही पहले सिखाइए, इसके बाद फिर क्वेश्चन कीजिए तो अच्छा भी लगता है आपको भी। अब यहाँ पे हम गुणनखंड निकालेंगे सभी का और योगफल देखेंगे। अगर हम नौ का देखते हैं, देखिए नौ का गुणनफल अगर निकालते हैं तो तीन गुणे तीन होता है और इनका जोड़ करेंगे तो छः ही आएगा, तो यह संपूर्ण संख्या नहीं होगी। छः का ट्राई करते हैं, ठीक है, छः का ट्राई कीजिए। चलिए छः का ट्राई करेंगे तो एक धन दो धन तीन, एक सभी में होगा। वैसे तीन गुणे तीन करेंगे तो यहाँ पे सात ही आएगा नौ वाले में, लेकिन छः वाले में तीन दो पाँच एक छः आपका सही आ रहा है, तो छः हमारी संपूर्ण संख्या हो जाएगी। इसी प्रकार तेरह को अगर ट्राई करेंगे, तेरह तो विषम है तो ये स्वयं कटेगी। दस का ट्राई करते हैं तो एक दो और पाँच आएगा, तो पाँच दो सात एक आठ ही हो रहा है, तो टोटल योग नहीं हो रहा है, तो छः का टोटल योग हो रहा है, तो छः हमारी संपूर्ण संख्या हो जाएगी। तो ये रहे दोस्तों आज के क्लास के महत्वपूर्ण हमने पंद्रह प्रश्न कंप्लीट कर लिए हैं। और साथ ही साथ pedagogy के लिए दोस्तों ज्वाइन कीजिए क्लास। अगर आपने दोस्तों अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर करें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन हर क्लास का आपको मिलता रहे, आपकी तैयारी बेहतर हो, आपके सपने पूरे हो और इस बार आप लोग सिलेक्शन पाएँ। ठीक है, तो चलिए साथियों मैं आपके साथ जायसवाल सर मिलूंगा जल्दी नेक्स्ट क्लास नेक्स्ट कंसेप्ट पर। और जो दोस्तों हमारा टारगेट है आउट ऑफ 150 में से 125 प्लस का स्कोर प्राप्त करना, और यहाँ पर सिलेक्शन श्योर एंड प्योर है, आप सभी लोग जानते हैं। तो चलिए साथियों मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।